चलिए दोस्तों, अब चल के देखते हैं कि moneycontrol.com पे आप Ratio Analysis कैसे कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। सबसे पहले आप जाइए moneycontrol.com पे। जैसे ही वेबसाइट खुलती है आपको सर्च बार में उस कंपनी का नाम डालना है जिसका आपको Ratio Analysis करना है। मैं एग्जाम्पल के तौर पे डाल रहा हूँ मारुति सुजुकी, जो कि मेरी फेवरेट कंपनी और काफ़ी कोर्सेज मैं मारुति के बारे में बताते रहा हूँ क्योंकि लगातार प्रॉफिटेबल कंपनी है, इंडिया की टॉप कार मेकर है। और इस डिटेल वाले पेज पे जैसे आप आ जाएंगे तो देखिए मारुति की डिटेल सामने है, NSE और BSE का प्राइस भी दिया हुआ है। तो आप left hand corner, left hand side का कॉलम की ओर ध्यान दें। इसमें फाइनेंशियल सेक्शन जो है, जिसमें हम पहले भी जा चुके हैं प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट या बैलेंस शीट देखने के लिए, वहां पे आपको प्लस साइन पे क्लिक करना है। बाय डिफॉल्ट ये आपको बैलेंस शीट पे ले जाता है, लेकिन हमें चाहिए रेशियोज जो कि बैलेंस शीट और प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट के ऊपर डिराइव किए हुए हैं। तो आपको अगर Ratio देखना है तो इसी कॉलम में थोड़ा नीचे जाएंगे तो ये रेशियोज का सेक्शन मिलेगा, नीचे से थर्ड लास्ट। आप रेशियोज पे क्लिक करें और ये आपके रेशियोज आपके सामने तैयार हैं। अब देखिए हमारे कोर्स में रेशियोज हमने कवर सारे नहीं किए हुए हैं क्योंकि काफ़ी रेशियोज के पीछे लोग पड़ जाते हैं और उसमें काफ़ी कंफ्यूजन भी क्रिएट होता है। तो कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण ऐसे रेशियोज हैं जो हम जानेंगे। बाकी उन सब रेशियोज के बारे में आप गूगल सर्च या विकिपीडिया सर्च करके जान सकते हैं। हालांकि इन्वेस्टमेंट एफिशिएंसी के लिए आपको सारे रेशियोज जानना बिल्कुल जरूरी नहीं है। आप पांच या छह कुछ अच्छे रेशियोज को जानिए और उसकी समझ पकड़ में ले लीजिए। कुछ अच्छे पक्के रेशियोज के साथ आप बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट डिसीजन ले सकते हैं। और रेशियोज के साथ साथ आपको कंपनी के बाकी Fundamental analysis का भी ध्यान रखना है, जो कि मैं आपको कोर्स में बार-बार बताते रहा हूं। ठीक है, अभी देखते हैं कि कौन-कौन से रेशियोज हम इसमें देख पा रहे हैं। सबसे पहला सेक्शन आता है पर शेयर रेशियोज, यानी कि एक-एक शेयर से रिलेटेड जो रेशियोज है जो आगे चल के हमको वैल्यूएशन, प्रॉफिटेबिलिटी, इन सब चीजों में फायदा करा के देगा, वो है per share ratios. Per share ratio में सबसे इंपॉर्टेंट Ratio है आपका बेसिक ईपीएस। जी हाँ, बाकी सारे के सारे जो हैं cash EPS, book value, dividend, ये सारी चीजें बाद में आती हैं। सबसे जरूरी चीज है बेसिक ईपीएस, जिसके बारे में हम आने वाले सेक्शन में डिटेल से जानेंगे। अगला मेजर सेक्शन आता है प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज, यानी कि कंपनी अपनी प्रॉफिटेबिलिटी कैसे बढ़ा रही है या घटा रही है, इसको जानने वाले रेशियोज आपको इस सेक्शन में मिलेंगे। अब इसमें भी सारे देखने से अच्छा कुछ जरूरी रेशियोज हैं, जैसे कि आपका है नेट प्रॉफिट मार्जिन, यानी कि मार्जिन कैसे है कंपनी के वो आपको पता चलता है। साथ ही साथ आपको रिटर्न ऑन नेटवर्थ या रिटर्न ऑन इक्विटी, यानी कि जितना पैसा लगा है उस पर कितना रिटर्न मिल रहा है, तो एज एन इन्वेस्टर ये आपको जानने के लिए बहुत जरूरी है। साथ ही साथ डेट टू इक्विटी एक बहुत महत्वपूर्ण Ratio है। हालांकि मनी कंट्रोल में इसको प्रॉफिटेबिलिटी के नीचे रखा गया है, हम इसे फाइनेंशियल लिवरेज Ratio के तरह भी जान सकते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो कौन से सेक्शन में आता है, ये ज़रूरी है देखना कि वो Ratio एग्जैक्टली करता क्या है। इसके बाद आता है लिक्विडिटी रेशियोज। लिक्विडिटी का मतलब होता है कि कितने जल्दी उस कंपनी को आप डिसॉल्व कर सकते हैं, यानी कि कल को जब कभी कंपनी को सपोज वाइंड डाउन करना है और अपनी कंपनी बंद करवानी है, या फिर उसके जो एसेट्स हों वो जल्द से जल्द लिक्विडेट यानी कि बेच देने हैं, तो वो कितने आसानी से हो सकता है। एक अच्छी क्वालिटी कंपनी के लिक्विडिटी रेशियोज भी काफी मायने रखते हैं। इसमें दो सबसे जरूरी रेशियोज हैं, वो हैं करंट Ratio और क्विक Ratio. साथ ही साथ आपको इसमें इन्वेंट्री टर्नओवर Ratio का भी ध्यान रखना है कि इन्वेंट्री कितने जल्द तेजी से उनकी चेंज होती है। डिटेल में हम ऑफ कोर्स आने वाले सेक्शंस में जानेंगे इनके बारे में। और आखिरी और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट Ratio जो है वो है वैल्यूएशन रेशियोज, यानी कि कंपनी की वैल्यू क्या है पर शेयर या फिर उसके प्रॉफिट को लेकर या फिर करंट मार्केट प्राइस को लेकर कंपनी की जो वैल्यू है मार्केट में, क्या वो महँगी है या सस्ती है। सीधी सी बात है, कंपनी बहुत बढ़िया है लेकिन अगर वो अच्छे प्राइस पे नहीं मिल रही है तो हम उसे नहीं खरीदेंगे। हम उस कंपनी को तभी खरीदेंगे जब उसकी वैल्यूएशन सस्ती हो। ठीक जिस तरीके से आप हाई क्वालिटी की चीजें कम दामों में सेल पे खरीदते हैं, उसी तरीके से वैल्यूएशन रेशियोज में सबसे जरूरी है आपका price to earning ratio. Price to earning ratio के बाद प्राइस टू बुक Ratio भी आता है, एंटरप्राइज वैल्यू, और ये सारे रेशियोज आपको जानने हैं। इसके बारे में हम डिटेल्स में अभी आने वाले सेक्शंस में एक एक करके देखते हैं।